नमस्कार, आप सभी का अगस्त करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे जिला पदाधिकारी डीएम office के कार्यालय से किस प्रकार हम लोग निःशुल्क सूचना प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए हम लोग जिला पदाधिकारी कार्यालय में किस प्रकार rti लगाएंगे इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए, आप लोग यदि जिला पदाधिकारी कार्यालय से, डीएम office से किसी भी तरह की सूचना लेना चाहते हैं तो वो किस प्रकार निःशुल्क ले सकते हैं। चलिए, ये आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ। प्रपत्र क है, यदि आपको फॉर्मेट ना हो तो सादे कागज़ पर भी इस तरह लिखकर या टाइप कराकर सूचना मांग सकते हैं। बिहार सूचना का अधिकार के तहत यह प्रपत्र को मैंने भरा है, आप लोग भी इस तरह भरकर डीएम office से सूचना मांग सकते हैं। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी लिखेंगे, जिला पदाधिकारी कार्यालय अपने ज़िले का नाम लिख देंगे, जिला पदाधिकारी कार्यालय भागलपुर का कार्यालय या अपना अपना जो भी जिला हो अपना नाम पूरा पता लिखेंगे। मांगी गई सूचना में मैंने एक आवेदन जनता दरबार में दिया था, उसी से संबंधित मैंने सूचना की मांग की है। आप लोग ने भी यदि कोई शिकायत किया हो या किसी भी तरह की सूचना डीएम कार्यालय से चाहते हैं तो इस प्रकार आप पॉइंट टू पॉइंट सूचना मांग सकते हैं। मैंने जिला पदाधिकारी से मिलकर दिनांक 18/11/2022 को जनता दरबार में एक आवेदन दिया था। इससे संबंधित निम्नलिखित जानकारी चाहता हूं। पहला, जिला पदाधिकारी द्वारा आवेदन पर किए गए आदेश की प्रमाणित प्रति दी जाए। दूसरा, की गई कार्रवाई का दैनिक प्रगति रिपोर्ट दी जाए। तीसरा, जांच रिपोर्ट सहित संपूर्ण अभिलेख या संचिका का प्रमाणित रिपोर्ट दी जाए। चौथा, दोषी पर अब तक कार्रवाई की रिपोर्ट जीवन एवं स्वतंत्रता से संबंधित होने के कारण 48 घंटे में उपलब्ध कराने की कृपा की जाए। इस प्रकार जो भी आप सूचना यहाँ मांग सकते हैं, तीन चार पाँच पॉइंट में विषय वस्तु एक होनी चाहिए। अब किस प्रकार आपको rti निःशुल्क सूचना के द्वारा आप ले सकते हैं, इसके लिए आपको राशन कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। यदि आपके पास राशन कार्ड है, आप गरीबी रेखा से नीचे परिवार से हैं तो अपना राशन कार्ड लगा देंगे, अपना राशन कार्ड नंबर लिखेंगे और यह अवश्य लिखें, हर एक आवेदन में नोट में यह अवश्य लिख दें, मानसिक सूचना आपके कार्यालय से संबंधित नहीं है तो धारा छः तीन के तहत संबंधित को स्थानांतरित कर पाँच दिनों में सूचित करें।
यदि आपका सूचना किसी और कार्यालय से संबंधित हो तो वहाँ के लोक सूचना पदाधिकारी का कर्तव्य है वो अगले पीआईओ को, अगले लोक सूचना पदाधिकारी को स्थानांतरित कर दे और उसकी सूचना आपको भी देंगे। यह हस्ताक्षर अपना कर देंगे। मैं rti कार्यकर्ता भागलपुर से हूँ। मोबाइल नंबर, पूरा पता अवश्य लिखेंगे, अपना स्थान, तिथि अवश्य लिख दें। इस प्रकार हम लोग जिला पदाधिकारी कार्यालय से भी निःशुल्क सूचना हेतु rti लगा सकते हैं। आप लोग कमेंट कर ज़रूर बताएंगे हमारा प्रयास कैसा लगा आप लोगों को। आप लोग भी भ्रष्टाचार के खिलाफ rti का प्रयोग अवश्य करें, यह क्योंकि यह हमारी अधिकार की बात है और जनता के लिए rti ही एक प्रमुख हथियार है जिससे भ्रष्टाचार के खिलाफ दोषी पर कार्रवाई करवाई जा सके। जय हिंद।